हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर। मैं हूं दिव्या वर्मा और आज मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली हूं एमए फर्स्ट सेमेस्टर से रिलेटेड DRAWING AND PAINTING के पेपर के बारे में। तो चलिए देखते हैं इसे। तो आप लोग देखिए यहाँ पर एमए फर्स्ट सेमेस्टर और आपका ईयर है 2022-23, DRAWING AND PAINTING paper का जो टाइटल है, कोर्स का टाइटल यहाँ पर दिया हुआ है study of Indian traditional art and culture. आगे देखिए, जो पेपर का टाइम रहता है वो दो घंटे का रहता है और जो मैक्सिमम मार्क्स हैं यानी कि जो पूर्णांक है आपका वो पचहत्तर नंबर का रहता है। ठीक है, आगे देखते हैं। सबसे पहले इस नोट को पढ़ते हैं। इस प्रश्न पत्र में तीन खंड आ, बा और सा हैं। प्रत्येक खंड में वर्णित निर्देशों का पालन करते हुए प्रश्न पत्र को हल करिए। अभ्यर्थियों को अपने उत्तर केवल दी गई पुस्तिका में ही देना है, कोई अलग से उत्तर पुस्तिका यानी कि बी कॉपी उपलब्ध नहीं करवाई जाएगी। मैंने आप लोगों को इससे पहले वाली वीडियो में भी बताया था कि यहाँ पर आप लोगों को कोई बी कॉपी नहीं मिलती है, जो कॉपी आपको दी गई है आपको पूरा पेपर उसी कॉपी में सॉल्व करना है। ठीक है, आगे देखते हैं। तो चलिए, ये आपका है खंड आ, सेक्शन ए। इसमें जितने भी प्रश्न हैं सभी लघुत्तरीय प्रश्न हैं यानी कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं। आगे देखिए, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लघुत्तरीय प्रश्नों के रूप में दीजिए। प्रत्येक प्रश्न पाँच अंक का है। ठीक है, तो ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन हैं और प्रत्येक प्रश्न पाँच नंबर का है। पहला प्रश्न है यहाँ पर, भारतीय लोक कला की विशेषताएं बताइए। भारतीय लोक कला की क्या विशेषताएं हैं ये आप लोगों को बतानी है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, लोक कला परंपरा क्या है परिभाषित कीजिए। ठीक है, लोक कला परंपरा क्या है परिभाषा लिखनी है और उसे विस्तृत रूप से आपको समझा कर बताना है। ठीक है, अगला प्रश्न है यहाँ पर, असम की लघु चित्र शैली को बताइए। असम की लघु चित्र शैली को बताइए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोंड कला से आप क्या समझते हैं या किस राज्य में बनाई जाती है। ठीक है, गोंड कला से आप क्या समझते हैं, गोंड कला के बारे में लिखना है। ठीक है, और फिर आपको बताना है कि यह किस राज्य में बनाई जाती है। ठीक है, आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ई नंबर, किसी एक कला की तकनीकी को बताइए। यहाँ पर तीन, यहाँ पर तीन कलाएं दी हुई हैं, तो इनमें से किसी एक के बारे में लिखना है। पहला है मधुबनी कला, भील पेंटिंग और तंजौर पेंटिंग। ठीक है, तो इन तीनों में से जो आपको अच्छे से आती है वही करनी है। आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य की गोदना कला के विषय में लिखिए। ठीक है, छत्तीसगढ़ की जो गोदना कला है उसके बारे में लिखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की मांडना कला की विशेषताएँ बताइए। राजस्थान की मांडना या फिर मांडना कला की विशेषताएँ बताइए, ठीक है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, चमड़े की कठपुतली बनाने की क्या कला है? कला क्या है, ठीक है। जो चमड़े की कठपुतली बनाई जाती है तो बनाने की कला क्या है, यानी कि आप लोगों को यहाँ पर कठपुतली बनाने की जो विधि है वो लिखनी है, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन्हीं दो कलाओं का संक्षेप में वर्णन दीजिए। किन्हीं दो कलाओं का संक्षेप में वर्णन दीजिए। तो यहाँ पर चार कलाएँ दी हुई हैं। पहली है कोलम कला, दूसरी है पटुआ कला, तीसरी है मैसूर चित्रकारी और चौथी है मीनाकारी, ठीक है। तो इन दोनों में से जो आपको, इन चारों में से जो आपको कायदे से आती है तो उसके बारे में आप लोगों को संक्षेप में लिखना है, शॉर्ट में, ठीक है। फिर आगे आपका खंड बा आता है, यानी कि सेक्शन बी, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए देखते हैं, अब आपके लॉन्ग क्वेश्चन आ गए। प्रस्तुत खंड में चार दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं, जिनमें से केवल एक प्रश्न अनिवार्य है, ठीक है। एक प्रश्न करना अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न पंद्रह अंकों का है। तो ये आपके जो क्वेश्चन है ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन है। तो इसमें आप लोगों को केवल एक क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। और टोटल क्वेश्चन कितने हैं? चार हैं। तो चार में से एक क्वेश्चन का आंसर देना है। देखिए यहाँ पर वन सेकेंड, हम्म तो पहला प्रश्न है यहाँ पर, भारतीय पारंपरिक लोक कला को समझाते हुए वर्तमान में लोक कला और कलाकारों की स्थिति पर प्रकाश डालिए, ठीक है। ये पहला प्रश्न हो गया। इसमें क्या करना है, भारतीय लोक कला को समझाते हुए, यानी कि भारतीय लोक कला के बारे में लिखना है, ठीक है। फिर वर्तमान में लोक कलाओं में कौन से जो चित्रकार हैं, कलाकार हैं, वो कार्य कर रहे हैं, उन चित्रकारों के बारे में भी लिखना है, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर प्रश्न संख्या तीन, सांझी कला की शुरुआत कहाँ से हुई और इसको बनाने की क्या विधि है? सांझी कला की शुरुआत कहाँ से हुई, ठीक है, यानी कि सांझी कला बनना कहाँ से शुरू हुई और इसे बनाने की विधि क्या है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर टिप्पणियाँ लिखिए। इन चार में से किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखनी है। पहली है एपड़ उत्तराखंड, दूसरी है पिथौरा पेंटिंग मध्य प्रदेश, तीसरी है टिकुली कला बिहार और चौथी है लोक कला में प्रतीक चिन्ह, ठीक है। तो इन चारों में से किन्हीं दो पर आप लोगों को टिप्पणी करनी है। अगला प्रश्न है, पट चित्रकला किस राज्य में कलाकारों द्वारा मुख्य रूप से की जाती है? इसको बनाने की विधि का विस्तार से वर्णन कीजिए, ठीक है। जो पट चित्रकला है ये किस राज्य में की जाती है और इसे बनाने की विधि क्या है, तो ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो ये चार क्वेश्चन हो गए, इनमें से केवल एक क्वेश्चन ही करना था।
नेक्स्ट है सेक्शन सी, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। प्रस्तुत खंड में चार दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं जिनमें से केवल एक प्रश्न करना अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न पंद्रह अंक का है। तो इसमें भी टोटल चार प्रश्न हैं और उनमें से केवल एक प्रश्न का ही उत्तर देना है और प्रत्येक प्रश्न पंद्रह नंबर का है, ठीक है। तो पहला प्रश्न यहाँ पर क्या है, राजस्थान की फड़ चित्रकला से आप क्या समझते हैं, कलाकार इसको किस विधि द्वारा तैयार करते हैं। जो राजस्थान की फड़ चित्रकला है इसके बारे में लिखना है और फड़ चित्रकारी की विधि क्या है ये लिखनी है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ली लोक कला में कलाकार किस प्रकार से आकारों का प्रयोग करते हैं, यह लोक कला किस लिए प्रसिद्ध है। जो वर्ली कला है, वर्ली पेंटिंग, इसमें कलाकार किस प्रकार से आकारों का प्रयोग करते हैं ये बताना है और यह लोक कला किस लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, कलमकारी में चित्रकारी से पूर्व कपड़े को किस प्रकार से तैयार किया जाता है और यह मुख्य रूप से कितने प्रकार की होती है। तो इसमें कलमकारी जो है, कलमकारी में कपड़े पर चित्रकारी करने से पहले यानी कि रंग लगाने से पहले कपड़े को किस प्रकार से तैयार करते हैं, ठीक है। इसमें कपड़े को भी तैयार करने की एक विधि होती है, तो उसी विधि को यहाँ पर लिखना है और यह कितने प्रकार की होती है तो उसके प्रकार भी लिखने हैं। आगे देखिए अगला प्रश्न है यहाँ पर, किन्हीं दो कलाओं के बारे में लिखिए। पहली है चित्रा कला, फिर अगली है मैसूर कला, फिर नेक्स्ट केरल म्यूरल पेंटिंग और फिर लास्ट में है मातानी पछेड़ी। तो इन चार में से केवल आप लोगों को दो के बारे में लिखना है, ठीक है। चलिए, तो ये आपका पेपर हो गया। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस यहीं तक। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।